Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों मैं Kamalesh vishwakarma. दोस्तों आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि फ्रेंड्स आपका Bihar ITI cat का काउंसलिंग कब तक होने वाला है। और दोस्तों मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप लोग का इतना रैंक आया हुआ है तो आप लोग का एडमिशन होगा कि नहीं होगा। ठीक दोस्तों, अगर आप लोग का इतना रैंक आया हुआ है तो आपका एडमिशन होगा और आप लोग को कौन सा ट्रेड मिलेगा दोस्तों, ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ। और फ्रेंड्स मेरे वीडियो में बहुत कमेंट आ रहा था कि सर आप बताइए कि मेरा इतना रैंक आया हुआ है तो मेरा एडमिशन होगा कि नहीं होगा, अगर एडमिशन होता है तो मैं मुझे कौन सा ट्रेड मिलेगा। ठीक है दोस्तों, मैं आप लोग का डाउट क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में, तो आप लोग मेरे वीडियो बने रहें, आप लोग इसे स्किप ना करते हुए इसे पूरा देखिए, तभी आप लोगों को मालूम होगा। तो फ्रेंड्स जो लोग हमारे चैनल पहली बार आए हैं या हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो फ्रेंड्स वो लोग नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि फ्रेंड्स हमारे अगले वीडियो की सूचना आपको सबसे पहले और बहुत जल्द पहुंचता रहे। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों आप लोग बेल आइकन प्रेस करते समय इसे ऑल पर क्लिक करें ताकि फ्रेंड्स मैं जब भी ऐसा वीडियो अपलोड करूं तो उसका सूचना आपको सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग जानते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं ये आपका Bihar combined entrance competitive examination board का ऑफिशियल वेबसाइट है। और दोस्तों हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि आपका इतना रैंक आएगा तो आपका एडमिशन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप लोग देखिएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं ये आपका है Bihar ITI cat rank. ठीक है दोस्तों, आप लोग का दोस्तों अगर सिलेक्ट है इतना रैंक आप लोग का है तो आप लोग का काउंसलिंग का चांस बन रहा है और आप लोग का एडमिशन भी हो जाएगा आसानी से। ठीक है दोस्तों, तो आपका पहला इसमें है यू एन अनरिजर्व्ड का दोस्तों यह है 830। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग का 830, इससे दोस्तों एक आध रैंक आगे पीछे भी हो सकता है। अगर आप लोग का 831 या 32 या 829 तक आपका रैंक है तो आप लोग का एडमिशन हो जाएगा। और आपका ई डब्ल्यू एस का बात करें तो आपका ई डब्ल्यू एस का है 220। ठीक है दोस्तों, इसमें भी उसी प्रकार एक दो अंक आगे पीछे हो सकता है। ठीक है दोस्तों, आपका दो सौ दो सौ बीस रैंक रैंक है तो आप लोग सुनिश्चित रहें कि आपका एडमिशन हो जाएगा। और ई बी सी का है 560। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग का ई बी सी कैटेगरी से हैं आप लोग तो आपका 560 रैंक है तो आपका एडमिशन हो जाएगा, आप लोग सुनिश्चित रहें। और आपका बात करें बी सी का तो आपका बी सी में है तीन सौ इक्यासी रैंक। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको तीन सौ इक्यासी रैंक लाना होगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग का तीन सौ इक्यासी रैंक है तो आप लोग का एडमिशन हो जाएगा। और बात करें एससी कैटेगरी का तो आपका एससी कैटेगरी यानी स्केड्यूल कास्ट का है 410 रैंक। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका 410 रैंक रहेगा तो आपका एडमिशन आसानी से हो जाएगा आईटीआई में, ठीक है दोस्तों। और बात करें आपका एसटी का, तो एसटी में आपको लाना है रैंक 55, ठीक है दोस्तों। आपका रैंक कार्ड आ गया है, इसलिए आपका रैंक 55 होगा, तभी आपका आईटीआई में एडमिशन होगा, ठीक है दोस्तों। और बात करें आपका आरसीजी का, तो ये दोस्तों गर्ल्स के लिए है, ठीक है। इसमें आपको लाना है 150 रैंक, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोग आरसीजी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप लोग को 150 यानी 150 रैंक की ज़रूरत होगी। अगर आप लोग का 150 तक रैंक है तो आप लोग का एडमिशन ज़रूर हो जाएगा ITI cat में, ठीक है दोस्तों। अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि आपका कोई नोटिस तो नहीं आया है ITI cat में। इसके बाद दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं ये आपका Bihar combined entrance competitive examination board का ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके बाद आपको कॉर्नर में आना है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ITI cat, इस पर दोस्तों हम लोग क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक पेज ओपन होगा, जो दोस्तों आपका सभी नोटिफिकेशन आया होगा, तो इस लिस्ट में आपका नोटिफिकेशन ITI cat का होगा, ठीक है। तो आपका इसमें सबसे पहले आया है तेरह तीन दो हज़ार उन्नीस को और दूसरा नोटिफिकेशन आया है तेरह तीन दो हज़ार उन्नीस को, ये दोनों साथ में ही आया है। और आपका तीसरा है तीन चार दो हज़ार उन्नीस को, ठीक है दोस्तों। आपका तीसरा नोटिफिकेशन आया था तीन चार दो हज़ार उन्नीस को और आपका चौथा आया है छब्बीस चार दो हज़ार उन्नीस को नोटिफिकेशन आया हुआ है। इसके बाद आपका लास्ट में आया important notice regarding merit list of ITI CAT, ठीक है दोस्तों। आपका दो छः दो हज़ार उन्नीस को आपका ITI cat का मेरिट लिस्ट जारी हो गया, ठीक है दोस्तों। आप लोग दोस्तों पूछ रहे थे बहुत बार कि मेरिट लिस्ट कब जारी होगा, ठीक है। तो आपका मेरिट लिस्ट जारी हो गया है, आप लोग देख पा रहे हैं इसमें दिया है आपका regarding merit list of ITI CAT, ठीक है दोस्तों। अब आपका मेरिट लिस्ट जारी नहीं होगा क्योंकि दोस्तों आपका जो रैंक कार्ड है वही आपका मेरिट लिस्ट है, ठीक है दोस्तों। तो फ्रेंड्स आप लोग को पता हो गया होगा कि अभी तक इसका काउंसलिंग का डेट नहीं आया हुआ है। अगर दोस्तों जैसे ही काउंसलिंग का डेट आएगा तो मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा, ठीक है दोस्तों। और आपको पता चल जाएगा कि काउंसलिंग का डेट आ चुका है, आप लोग काउंसलिंग करवाइएगा। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोग को मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक कर दें और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर इसे सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि फ्रेंड्स हमारे अगले वीडियो का सूचना आपको सबसे पहले और बहुत जल्द पहुँचता रहे, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और दोस्तों आप लोगों को कोई डाउट है तो आप लोग मेरे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं।